नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। भारत ने 23 अगस्त को इतिहास रचते हुए Chandrayaan 3 को सफलतापूर्वक चंद्रमा की सतह पर उतार दिया है। शाम छह बजकर चार मिनट पर Chandrayaan 3 की सॉफ्ट लैंडिंग हुई है। इस दौरान देश विदेश से भारतीय वैज्ञानिकों को खूब बधाई दी गई। पीएम मोदी ने भी सभी लोगों को बधाई दी। साथ ही उत्तर प्रदेश के सीएम योगी ने अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि 140 करोड़ भारतीयों के सपनों के साथ चंद्रमा पर उतरा Chandrayaan 3, जय हिंद। इसके बाद उन्होंने एक और पोस्ट में कहा कि ये सफलता समूची पृथ्वी, संपूर्ण मानवता और नए आत्मनिर्भर भारत की समर्थन को समर्पित है। तो वहीं Akhilesh Yadav ने भी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि चांद मुबारक, अब और भी आगे जाना है। इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद है कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
एक तरफ जब Chandrayaan 3 की सफलता की पूरी देश खुशी मना रहा है, तो इसी बीच सीएम योगी और पीएम मोदी ने भी सबको बधाई दी है, लेकिन Akhilesh Yadav चांद मुबारक है कह रहे हैं। क्या ये उनकी जो सभा में उन्होंने कहा था, मुसलमानों से जो वो नाराजगी जाहिर हुई थी, जो वो मुसलमानों को कह रहे थे कि मैं आपका पक्ष लेता हूँ, ये सब कहते हैं, फिर भी आपको लगता है कि मैं आपका पक्ष नहीं लेता, तो क्या ये उसी की ओर इशारा है?
देखिए, Akhilesh Yadav के पास शब्दों की कमी हो गई है, क्योंकि जब पूरा देश खुशियां मना रहा है, बड़े-बड़े पोस्ट लिखे जा रहे हैं, सब लोग बता रहे हैं अपनी भावनाओं को इजहार करने के लिए उनके पास शब्द कम पड़ रहे हैं, तो Akhilesh Yadav के पास दो ही शब्द हैं, चांद मुबारक।
जी बिल्कुल, हम्म हम्म जी
ये बात तो सही है कि वो इतने कंफ्यूज्ड थे कि वो इस मौके का भी इस्तेमाल राजनीतिक फायदे के लिए करना चाह रहे थे।
बिल्कुल, हम्म जी
ये चांद मुबारक ये कब कहा जाता है?
बिल्कुल,
चांद मुबारक का मतलब क्या है? किस समय ये बधाई दी जाती है चांद मुबारक की?
जी के बाद
ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। जब ईद के समय होता है तो दो शब्द लिखे जाते हैं, चांद मुबारक।
जी
क्या ईद की बधाई दे रहे हैं Akhilesh Yadav?
हम्म
लेकिन Akhilesh Yadav को एक तीर से दो निशाना साधना है। पहली बात तो Akhilesh Yadav तीन दिनों से परेशान थे।
हम्म
इन लोगों को, पूरी विपक्षी पार्टी को यह लग रहा था किसी भी तरीके से चंद्रयान का यह मिशन फेल हो जाए, सॉफ्ट लैंडिंग ना हो, वहां पर फिर से क्रैश लैंडिंग हो।
हम्म
ये बद्दुआएं मांग रहे थे इस बात के लिए, ये सोच रहे थे। इसके पीछे ऐसा सिर्फ नहीं है कि ये देश के खिलाफ है, ऐसा भी नहीं कहा जा सकता कि इनके सफलता से इनको चिढ़ होती है, लेकिन इस समय और ऐसी सफलता से इनको चिढ़ है।
जी हम्म बिल्कुल,
चिढ़ इस बात को लेकर है क्योंकि ये समय उनके अनुकूल नहीं चल रहा है, उनके विपरीत चल रहा है। तो विपक्षी पार्टी के नेताओं को अब लगने लगा कि सफलता की बधाई तो देनी पड़ेगी, अगर बधाई नहीं देते हैं तो ऐसे में पूरे देश के लोग क्या कहेंगे। सब लोग यही देख रहे हैं कि किस विपक्षी पार्टी के नेताओं ने कैसे ट्वीट किए, किस तरीके की बधाई दी, क्योंकि इससे पहले क्या हुआ था कि जैसे ही चंद्रयान मिशन की सफलता की बात की जा रही थी और काउंटडाउन शुरू हुए कि 23 तारीख को इतने बजे लैंडिंग होगी और उसके लिए ISRO के वैज्ञानिकों ने तैयारी शुरू कर दी, तो फिर ट्विटर पर एक नया ट्रेंड चल गया। वहां से शुरू हुआ कि ISRO की स्थापना किसने की, विक्रम साराभाई को पदभार किसने दिया, वैज्ञानिकों को इतनी सुविधाएं किसने दी। ISRO के दौर से चला 1960 से के डिकेट से कि 62 में जवाहरलाल नेहरू ने ISRO बनवाया, तो जवाहरलाल नेहरू को पहला क्रेडिट जाता है, उसके बाद इंदिरा गांधी को जाता है, यानी कि जो मिशन मून शुरू हुआ उसको जाता है। कहीं ट्विटर पर शुरू हो रहा है कि मनमोहन सिंह के समय में 2008 में जो मिशन मून अभियान शुरू किया गया, चंद्रमा पर भेजा गया, वो उसकी सफलता का श्रेय दिया जा रहा है। मतलब इन लोगों को लग रहा था कि जो आंशिक सफलता अब तक मिलती रही है वैसे ही कुछ आंशिक आंशिक सफलता मिले, क्रैश लैंडिंग हो और तालियां बजाने का मौका न मिले लोगों को। अगर उस समय सफलता मिलती है तो उस समय की सफलता का श्रेय भी उस समय के लीडर को दिया जाता है। लीडरशिप एक बड़ी बात होती है, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि किसी युद्ध में सेना नायक ही लड़ता है, ऐसा नहीं होता है कि सेनापति, अगर पहले की बात करें या आज की बात करें तो आज ऐसा नहीं होता है कि कर्नल मेजर ही लड़ते हैं युद्ध में, सिपाही भी लड़ते हैं, कांस्टेबल भी लड़ते हैं। ये सारे लोग युद्ध में वैसे ही जीत के लिए लड़ते हैं, लेकिन श्रेय किसको जाता है? कमांडर को ही जाता है जिसने उसका नेतृत्व किया, क्योंकि सबसे बड़ी भूमिका, अहम भूमिका उसकी होती है। अगर पिछले कुछ समय से देखा जाए तो इन लोगों को चिढ़न इस बात से भी हुई थी कि कोरोना का वैक्सीन भारत में कैसे ईजाद हो गया। क्यों Akhilesh Yadav ने कहा यह वैक्सीन भाजपा का वैक्सीन है, इसे लगाओगे तो दिक्कत हो जाएगी। क्यों विपक्ष ने वैक्सीन पर सवाल उठाया था? उसके पीछे का कारण यही था कि सफलता उस समय मिली है जब एक सफल व्यक्ति राजनीति कर रहा है, जिसकी राजनीति में नई नई सफलता मिल रही है, और उस समय जब किसी को सफलता मिलती है तो ऐसा लगता है कि हमारा तो पहले का एजेंडा फेल हुआ है और हम चार कदम और पीछे चले गए हैं। यही बात चंद्रयान को लेकर है।
क्योंकि किसी को भी दुनिया में यह नहीं कहा जा सकता कि कोरोना का वैक्सीन जब ईजाद करने की बात आई, जब उसकी खोज चली और वैज्ञानिक दिन रात मेहनत कर रहे थे, तो उस समय अमेरिका और ब्रिटेन, ये दो देश ऐसे थे जो भारत के साथ, मतलब भारत के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने की जो बात है वो साथ साथ चल रहे थे। वहां भी कुछ इन्वेंशन हो रहे थे, यहां भी हो रहे थे। और जब ब्रिटेन में वैक्सीन बना उससे पहले भारत बना चुका था, उसके ट्रायल चल रहे थे। तो ऐसे में यूरोप अमेरिका के सामने ये लोग क्या करते, ऐसे आपदा के समय में हाथ जोड़कर खड़े रहते कि जैसे अभी अफ्रीका के देश है, जैसे एशिया के दूसरे देश है, इंतजार कर रहा था कि जब भारत के पास या अमेरिका के पास या यूरोप के कुछ देशों के पास या चीन के पास ये लोग वैक्सीन बनाएंगे, अपने देश के लोगों को देंगे और उसके बाद जो बचे खुचे खेप हमारे पास आएगा तो उसी से काम चलाएंगे। वो इंतजार कर रहा था। चीन ने इसका फायदा भी उठाया और जो चीन की वैक्सीन पहली बार गई है वो वैक्सीन इतने खतरनाक लेवल का था कि उस वैक्सीन का उल्टा असर पड़ गया। वैक्सीन तो दिया गया इस बात के लिए कि कोरोना खत्म होगा, लेकिन उससे कोरोना का इलाज तो नहीं हो पाया। और विश्वास इतना हो गया था कि हम वैक्सीन लगवा चुके हैं तो हम कुछ भी कर सकते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर सकते, उसका असर हुआ। पाकिस्तान से भी खबरें आई, ईरान से भी खबरें आई, जहां जहां चीन ने वैक्सीन की सप्लाई की। तो ये स्थितियां पहले से भारत में थी और ये जो कामयाबी हुई और मोदी सरकार के समय में कामयाबी मिली, तो इससे विपक्ष को लगने लगा कि इस कामयाबी का फायदा राजनीतिक तरीके से भी होगा, क्योंकि ये तो छाती पीट रहे थे इस बात के लिए कि कोरोना में कितने लोग मरे हैं। ये नहीं देख रहे थे कि कोरोना के कारण कितने लोग मर सकते थे। जो विकसित देश है, अमेरिका, जर्मनी जैसे देशों में, इटली जैसे देशों में बुजुर्गों को ध्यान नहीं दिया जा रहा था कि युवाओं को बचाओ, इन लोगों को छोड़ दो, मरने के लिए छोड़ दो। स्ट्रेचर कम पड़ गए थे उस समय यहां पर यह कामयाबी हासिल हुई और उस समय भी इन लोगों ने ऐसा ही किया। आज का दौर है, अब Chandrayaan 3 की सफलता के लिए ये लोग ये सोच रहे थे किसी तरीके से विफल हो जाए, इनका प्लान फेल हो गया।
लेकिन इनका प्लान तो फेल हो गया।
अब क्या किया जाए? ऐसे समय में Akhilesh Yadav को झटका लगा कि अब हम क्या करें, बधाई देना मेरी मजबूरी है, और बधाई नहीं दिए तो देश में थू-थू फजीहत होगी। और इसलिए एक ऐसा ट्वीट किया कि samajwadi party शर्मसार हुई है। ये दो शब्द का ट्वीट, चांद मुबारक, इसका मतलब है कि ईद के समय जो चांद मुबारक कहा जाता है, जिस तरीके की बधाई दी जाती है, वही शब्द का इस्तेमाल आप Chandrayaan 3 की सफलता के लिए करते हैं। ये मुस्लिमों को लुभाने की एक पॉलिसी है, जबकि चंद्रयान मिशन जो चल रहा है और भारत में जो राष्ट्रवाद अभी नया पैदा हुआ है, उसका असर है कि इससे पहले किसी भी बड़े आयोजन होते थे या फिर कुछ इस तरह के इन्वेंशन होते थे, जब इंतजार किया जाता था तो पहले ये नहीं देखा जाता था कि कुछ हवन तो हो होते थे, कुछ पूजा पाठ होते थे, नमाज अदा करते, रोजा रखते नहीं देखा जाता था, और न ही क्रिश्चियन लोग इसके लिए प्रार्थना करते नजर आते थे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
इस बार ऐसा हुआ क्योंकि पिछले कुछ समय से ये जो बरगलाने वाले नेता हैं, उन लोगों की बात सुनना लोगों ने बंद कर दिया। मुसलमानों का इस्तेमाल जो ये वोट बैंक की तरह कर रहे थे, उन लोगों का सुनना बंद कर दिया। लोगों को लगने लगा कि ये हमें इस्तेमाल करते हैं सिर्फ राजनीतिक आधार पर चुनाव के लिए, तो हम क्यों ना अपने राष्ट्रवाद को प्रदर्शित करें, दिखाएं कि हम हिंदुस्तान के हैं और हिंदुस्तान की हर सफलता असफलता के लिए हमें भी उससे जुड़ा रहना चाहिए। अगर सफलता मिलती है तो हमें उसकी खुशी मनानी चाहिए, विफलता मिलती है तो हमें भी मायूस होना चाहिए, हमें भी दुखी होना चाहिए, क्योंकि हमारी पहली पहचान हिंदुस्तानी होने का है, भारतीय होने का है, हम यहीं के हैं और यहीं के पहले भी थे। लेकिन इन लोगों ने बरगला के उसको उसी स्तर पर रखा और आज जब पूरा हिंदुस्तान में हर कम्युनिटी के लोग Chandrayaan 3 की सफलता के लिए प्रार्थना कर रहे थे अपने अपने तरीके से, तो Akhilesh Yadav को लगा कि इस बीच हमें मुसलमानों के इन लोगों से अलग कैसे करना होगा, तो इसके लिए हमें जरूरी है कि कुछ ऐसे शब्द ढूंढो जिससे मुसलमान सिर्फ हमसे कनेक्ट हो और देश के दूसरे लोगों को लगे कम से कम Akhilesh Yadav ने बधाई तो दी। ये पूरा का पूरा Akhilesh Yadav की प्लानिंग थी, क्योंकि उनको पता है कि एक तो श्री राम मंदिर की बात है, ये मुद्दा बड़ा उठ रहा है और उत्तर प्रदेश की राजनीति में इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलना तय है। दूसरा, अचानक से आ गया एक Chandrayaan 3 की सफलता की कहानी जो पूरी दुनिया में अब धीरे धीरे गूंजती रहेगी, नए नए तस्वीरें आएगी, कुछ नए वहां से जो खोज करके भेजा जाएगा उससे उसकी चर्चा होगी, पता चलेगा कि पहले तो पानी की खोज कर चुके हैं, अब वहां पर कौन से मिनरल्स हैं, किन किन मिनरल्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, अब ये मीडिया में इसकी चर्चा होगी और इस कामयाबी का कहीं न कहीं श्रेय तो पीएम मोदी को दिया जाएगा और पीएम मोदी के नाम पर यहाँ के लोग वोट देते हैं। तो Akhilesh Yadav की चिंता इसी बात के लिए थी कि कम से कम मुसलमानों को अपने साथ खींचो और उनसे अलग करो। इसीलिए जो एजेंडा इन्होंने अपनाया एक ट्वीट के लिए, वो भी एजेंडा एक्सपोज हो चुका है। अब ट्विटर पर ही Akhilesh Yadav की फजीहत हो रही है और इस फजीहत का नतीजा अखिलेश को भुगतना पड़ेगा।
भुगतना पड़ेगा। बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
धन्यवाद।
तो देखा आपने, एक तरफ जहां सब लोग भारत के चांद फतह करने पर खुशियां मना रहे हैं और सबको बधाई दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ऐसी खुशी के माहौल में भी अपनी गंदी राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं। चांद मुबारक कहकर वो ये जताना चाह रहे हैं कि वो मुसलमानों का कितना ख्याल रखते हैं। फिलहाल के लिए किस्सा यूपी का में इतना ही। देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।